Dear students, आज का टॉपिक एक नॉवल है A Tale of Two Cities by Charles Dickens. तो आज की वीडियो बहुत कमाल की होने वाली है क्योंकि आज इस वीडियो में हम इस नॉवल से रिलेटेड हर पॉइंट को डिस्कस करने वाले हैं, तो आपने किसी भी पार्ट को मिस नहीं करना। इस वीडियो में हम summary के साथ साथ की फैक्ट्स, स्ट्रक्चर, कैरेक्टर्स और themes को भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Full title A Tale of Two Cities, और टू सिटीज कौन से हैं? London and Paris. तो नॉवल में नैरेटिव बार बार लंदन में जाएगा या फिर पेरिस में जाएगा और इस तरह से शिफ्ट होता रहेगा। Written in 1859 in Rochester and London. ये नॉवल 1859 में लिखा गया और 1859 में ही पब्लिश हुआ। अप्रैल से नवंबर तक इंस्टॉलमेंट्स में पब्लिश हुआ और all the year round magazine, जो कि Charles Dickens का अपना मैगजीन था, उसमें ये इंस्टॉलमेंट्स में पब्लिश हुआ और फिर 1859 में ही बुक फॉर्म में पब्लिश हुआ। लिटरेरी पीरियड है विक्टोरियन इरा। विक्टोरियन एज आपको पता है क्वीन विक्टोरिया के आने से 1837 में ही स्टार्ट हो गई थी। जॉनरा है historical novel. Setting London and Paris, जैसे कि मैंने पहले भी बताया है, टाइटल में ही मेंशन है टेल ऑफ टू सिटीज, तो इन दो सिटीज की ये टेल है। और टाइम पीरियड है 1775 से लेके 1793 तक। Point of view third person omniscient. Dickens का ये नॉवल बहुत ज्यादा बेस्ट कंसीडर होता है और हॉट सेलिंग नॉवल है। 2003 में बीबीसी ने एक पोल अरेंज किया था, द बिग रीड पोल। उस पोल में ये नॉवल 63 नंबर पर आया था, तो इससे आप इस नॉवल की पॉपुलैरिटी गेस कर सकते हैं। अब हम इस नॉवल का स्ट्रक्चर देखते हैं। तो ये नॉवल 3 सेक्शंस या 3 बुक्स में डिवाइडेड है। पहली बुक का नाम है रिकॉल टू लाइफ और टाइम पीरियड है 1775 का। सेकंड बुक का टाइटल है द गोल्डन थ्रेड, 1780 से 1789 तक की कहानी है। फिर बुक 3 का टाइटल है द ट्रैक ऑफ ए स्टॉर्म और इसमें 1792 से 93 तक की स्टोरी है। अब हम इस प्ले की themes देखते हैं। तो बेसिकली ये फ्रेंच रेवोल्यूशन की स्टोरी है। फ्रेंच रेवोल्यूशन वैसे तो 1789 से स्टार्ट होता है, लेकिन कोई भी चीज अचानक से स्टार्ट नहीं हो जाती, बहुत पहले से उसके लिए सिचुएशंस क्रिएट होना शुरू हो जाती हैं। तो ये 1789 का जो टाइम था वो बहुत पीक टाइम था, तो इससे बहुत पहले से इवेंट स्टार्ट हो चुके थे। तो यहाँ पे इस नॉवल में हमें बहुत सी बातें पता चलती हैं कि फ्रेंच रेवोल्यूशन से पहले लोग किस तरीके से बिहेव कर रहे थे और उनकी सिचुएशंस क्या थी, गरीब लोग किस तरह सफर कर रहे थे। और फिर इसके साथ साथ फ्रेंच रेवोल्यूशन के साथ साथ यहाँ पर एक लव स्टोरी भी है, ऐसी लव स्टोरी जिसमें एक इनोसेंट आदमी बहुत ज्यादा सफर भी करता है।
इसकी इंपॉर्टेंट themes हैं revolution and social changes,
Duality and contrast, resurrection, love and sacrifice, class and social inequality, fate and destiny, violence and bloodshed. हम इस नॉवल के इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स डिस्कस करते हैं। तो पहला कैरेक्टर जो नॉवल के स्टार्ट में ही हमें मिलता है वो है जर्विस लॉरी।
ये टेल्सन बैंक का मैनेजर है।
ये बहुत ज़्यादा
ऑनेस्ट और लॉयल है। ये सोशल वैल्यूज और मोरालिटी को लेकर चलने वाला आदमी है। डॉक्टर मैनेट का फ्रेंड है और जब डॉक्टर मैनेट को जेल में बंद कर दिया जाता है तो उस टाइम पर ये उनकी बेटी का केयर टेकर भी है। ल्यूसी मैनेट ये हमारे नॉवल की हीरोइन है। डॉक्टर मैनेट की बेटी है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, परफेक्ट है। जब नॉवल स्टार्ट होता है तो इसकी एज 17 इयर्स है और इसकी मदर की बहुत पहले डेथ हो चुकी है। हमें नॉवल में उसके बारे में नहीं बताया गया। तो इसके जो फादर हैं उन्हें जेल में बंद किया हुआ है और लूसी को यही पता होता है कि इसके फादर की डेथ हो चुकी है, लेकिन बाद में नॉवल का जब स्टार्ट हो जाता है तो तब इसे पता चलता है कि इसके फादर अभी भी जिंदा है। बाय नेचर भी ये बहुत अच्छी है। नॉवल की सेकेंड बुक का नाम गोल्डन थ्रेड इसी के नाम पर रखा गया है, मतलब यह है कि इसी की वजह से रखा गया है क्योंकि ये गोल्डन थ्रेड की तरह काम करती है। ये अपनी पूरी फैमिली को इकट्ठा एक साथ लेकर चलती है, जिसमें इसके फादर और इसके हस्बैंड हैं। तो अपने फादर और हस्बैंड दोनों के लिए ये एक थ्रेड का काम करती है। नेक्स्ट कैरेक्टर है डॉक्टर अलेक्जेंडर मैनेट। ये ल्यूसी के फादर हैं। 18 साल ये बेस्टिल के किले में कैद रहते हैं। इन्हें वहां पर बंद कर दिया जाता है और सब लोग ये समझते हैं कि इनकी डेथ हो गई है, लेकिन जब नॉवल स्टार्ट होता है तो उस टाइम पता चलता है कि ये अभी जिंदा है और इन्हें बास्टिल के किले से निकाल लिया जाता है। ये बहुत एबल डॉक्टर थे, लेकिन जेल में रहने की वजह से ये थोड़े अपसेट हो गए हैं, मेंटली अपसेट, और हर टाइम ये जूते बनाते रहते हैं, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता ये ठीक भी हो जाते हैं। अपनी बेटी की वजह से ये जिंदगी की तरफ दोबारा लौट आते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर है चार्ल्स डार्ने। ये लूसी का हस्बैंड है और ये फ्रेंचमैन है। एवरमोंट फैमिली से बिलोंग करता है। एवरमोंट फैमिली एरिस्टोक्रेटिक फैमिली थी और इसके जो अंकल और फादर थे वो दोनों बहुत ज्यादा क्रूएल थे। ये उनसे टोटली डिफरेंट है और इसी वजह से ये एवरमोंट फैमिली को नापसंद करता है और एवरमोंट टाइटल भी अपने नाम से हटा देता है। इसकी एज 25 इयर्स है। जब नॉवल स्टार्ट होता है तो उस टाइम पे इसकी एज 25 इयर्स है और दिखने में भी बहुत प्यारा लगता है, हैंडसम है। इसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर है सिडनी कार्टन का। ये एक बैरिस्टर है, मतलब लॉयर है, और ये बाय फेस चार्ल्स डार्ने से बहुत ज्यादा सिमिलर है। ऐसे लगता है कि इन दोनों का फेस जो है वो एक ही आदमी का है या ये ट्विंस हैं। ये लूसी का लवर है और उसके लिए कुछ भी कर सकता है और ये अपनी बात को प्रूव करता है और नॉवल के एंड में ये लूसी की खुशी के लिए अपनी जिंदगी को, अपने आप को सेक्रीफाइस कर देता है। तो इस कैरेक्टर को आपने याद रखना है। नेक्स्ट कैरेक्टर है मिस्टर स्ट्राइवर। ये सिडनी कार्टन का फ्रेंड है, उसका सीनियर है, ये भी बैरिस्टर है और ये चार्ल्स डार्ने के लॉयर के तौर पर काम कर रहा है। इसकी एज थर्टी के आसपास है, लेकिन ये अपनी एज से काफी बड़ा दिखाई देता है और इसकी पर्सनालिटी ही कुछ ऐसी है, मतलब बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग और बहुत ज्यादा बड़ी एज का नजर आता है। ये लूसी का लवर है, लेकिन इसे पता है कि वो ज्यादा अट्रैक्टिव है, वो इसके साथ सूट नहीं करेगी, तो इस वजह से ये फिर उससे प्रपोज भी नहीं करता। नेक्स्ट कैरेक्टर है मॉन्सियर डिफार्ज। ये पेरिस में वाइन शॉप का ऑनर है और ये वही बंदा है जो डॉक्टर मैनेट को जेल से निकालता है, क्योंकि ये पास्ट में उनका सर्वेंट रह चुका है और उनके साथ बहुत ज्यादा लॉयल है। और अब जब फ्रेंच रेवोल्यूशन स्टार्ट होने वाला है,
ये रेवोल्यूशनरी लीडर के तौर पर काम कर रहा है
और इसको जैक्विस फोर के नाम से जाना जाता है। ये बहुत ज्यादा स्ट्रांग है और बहुत ज्यादा एक्टिव है। फिर है मैडम डिफार्ज। ये मॉन्सियर डिफार्ज की वाइफ है। ये भी वाइन शॉप चलाती है, लेकिन ये लोगों के सामने तो वाइन शॉप चला रहे हैं, इसके पीछे इनका जो असल पर्पस है वो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को कंटिन्यू करना है। ये अपने हस्बैंड से भी ज्यादा एक्टिव है। ये ब्लड थर्स्टी किस्म की पर्सनालिटी है और ये हर टाइम एक लिस्ट बनाती रहती है जिसमें ये नोट करती है कि अब इन्होंने इस बंदे को कत्ल करना है, मतलब इस बंदे का मर्डर करना है। जेरी क्रंचर, वैसे तो ये माइनर कैरेक्टर है, लेकिन हमें ये नॉवल के स्टार्ट में मिलता है तो इसलिए इसका बताना जरूरी है। ये टेल्सन बैंक में छोटे-मोटे काम करता है। इसको रिजरेक्शन मैन भी कहते हैं। ये, अ, जो डेड बॉडीज होती हैं उनके लिए कब्रें खोदता है और उसके साथ-साथ ये बॉडी पार्ट्स को सेल भी करता है, मतलब डेड बॉडीज के पार्ट्स को साइंटिस्ट को सेल करता है। अब हम इस नॉवल की summary स्टार्ट करते हैं। तो डिकेंस ने इस नॉवल को स्टार्ट करने से पहले इसके स्टार्ट में कुछ लाइंस ऐड की हैं। ये ऐसी कंट्राडिक्टरी लाइंस हैं जो कि ना सिर्फ नॉवल में और फ्रेंच रेवोल्यूशन की सिचुएशन को बताती हैं, बल्कि डिकेंस के टाइम पे विक्टोरियन एज में जो हो रहा था वो सिचुएशन भी बताती हैं। तो फर्स्ट बुक से हम स्टार्ट करते हैं जिसका टाइटल है रिकॉल टू लाइफ। टाइम है 1775 का। नवंबर की एक तूफानी रात को एक कोच लंदन से डोवर जा रही है। बारिश की वजह से कोच बहुत आहिस्ता चल रही है। कोच में टोटल 3 पैसेंजर्स हैं। उसी टाइम एक घोड़ा आता है। घोड़े पर आने वाला आदमी जेरी क्रंचर है। ये वही आदमी है जिसके बारे में मैंने कैरेक्टर्स में आपको लास्ट में बताया है। ये मिस्टर जर्विस लॉरी को एक मैसेज देने के लिए आया है। उसका मैसेज पढ़कर मिस्टर जर्विस कहते हैं रिकॉल टू लाइफ। अभी बहुत मीनिंगफुल सा मैसेज था। एक्चुअली में ये रिकॉल टू लाइफ इन्होंने डॉक्टर मैनेट के लिए यूज किए हैं, क्योंकि डॉक्टर मैनेट के लिए यही समझा जाता था उनकी डेथ हो चुकी है, लेकिन अभी अभी पता चला है कि डॉक्टर मैनेट जिंदा है, क्योंकि उनके एक सर्वेंट ने उन्हें बास्टिल के किले से निकालकर अपने पास रखा हुआ है।
मिस्टर जर्विस डॉक्टर मैनेट के बहुत अच्छे फ्रेंड थे, तो अब ये उनकी बेटी लूसी से मिलने के लिए डोवर की तरफ ट्रैवल कर रहे हैं। ये लूसी को बताते हैं ऑर्फन नहीं है, उसके फादर जिंदा है और उन्हें अभी बास्टिल के किले से 18 साल के बाद निकाला गया है।
कि वो
डॉक्टर मैनेट मतलब लूसी के फादर इस टाइम अपने पुराने सर्वेंट डिफार्ज की वाइन शॉप में रह रहे हैं। जर्विस लॉरी अब लूसी को अपने साथ लेकर फ्रांस आता है। लूसी पेरिस आती है और अपने फादर से मिलती है, लेकिन उसके फादर जूते बनाने में मगन होते हैं। वो लूसी को बिल्कुल भी नहीं पहचानते, लेकिन लूसी आहिस्ता आहिस्ता उन्हें याद दिलाती है और इस तरह उन्हें वापस अपने साथ लंदन लेकर आ जाती है। इस तरह डॉक्टर मैनेट अपनी जिंदगी की तरफ वापस लौट आते हैं। अब सेकंड बुक स्टार्ट होती है, दी गोल्डन थ्रेड। अब टाइम है 1780 का। कहानी 5 साल आगे बढ़ चुकी है। लंदन में चार्ल्स डार्ने का ट्रायल चल रहा है। उस पर ये इल्जाम है कि वो यहाँ पर जासूसी करने आया है, क्योंकि चार्ल्स डार्ने फ्रेंच मैन है और यहाँ पे अब जो ट्रायल चल रहा है वो लंदन में चल रहा है। उस पर इल्जाम लगाने वाले दो लोग हैं, जॉन बरसात और रॉजर क्ले। ये दोनों इंग्लैंड के लिए स्पाई का काम करते हैं। तो इन्होंने ये इल्जाम लगाया है चार्ल्स डार्ने पे कि ये फ्रांस से यहाँ पर इंग्लैंड में जासूसी करने आया है।
अब ये दोनों
क्लेम करते हैं कि वो डार्ने को कहीं भी देखें तो वो एक नजर में उसे फौरन से पहचान लेंगे, लेकिन उस पर डार्ने का लायर अपने एक कोलीग सिडनी कार्टन को बुलाता है, जो उस टाइम कोर्ट में ही होता है। सिडनी का फेस डार्ने के साथ बहुत ज्यादा सिमिलर होता है। इस तरह बरसात की गवाही स्ट्रॉन्ग नहीं रहती और डार्ने को रिहा कर दिया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि लूसी और डॉक्टर मैनेट का डार्ने के साथ क्या रिलेशन है। तो एक्चुअली में जर्विस लॉरी ने डॉक्टर मैनेट और लूसी को डार्ने से इंट्रोड्यूस करवाया था। और अब जब डार्ने का ट्रायल चल रहा है तो इस टाइम पर लूसी और डॉक्टर मैनेट भी उसका ट्रायल अटेंड करने के लिए आए हुए हैं। चार्ल्स डार्ने अब रिहा हो गया है। अब चार्ल्स डार्ने के अंकल एवरमोंट की स्टोरी बताई जा रही है। अब पेरिस का सीन है। मार्क्विस एवरमोंट अपने कैरिज के नीचे एक बच्चे को कुचल देता है। उस बच्चे के बाप गैस्पर्ड की तरफ एक सिक्का उछाल कर फेंकता है कंपनसेशन के लिए, वहां से चला जाता है। जब ये मार्क्विस घर आता है तो इसका भतीजा चार्ल्स डार्ने भी इससे मिलने के लिए आया होता है। ये अपने चचा से बिल्कुल अलग टाइप का है। ये एरिस्टोक्रेट से नफरत करता है, इसलिए ये एवरमोंट टाइटल को भी अपने नाम से हटा चुका है।
अब ये अपने अंकल एवरमोंट को बताने आया है कि वो एवरमोंट फैमिली के साथ हर किस्म का रिलेशन और लिंक खत्म करने के लिए आया हुआ है।
अब उसी रात गैस्पर्ड उस बच्चे का बाप मार्क्विस को कत्ल कर देता है। अब दूसरी तरफ लंदन में फिर स्टोरी आ जाती है। लंदन में सिडनी कार्टन लूसी को अपने प्यार का बताता है, लेकिन वो फौरन समझ जाता है कि लूसी उसे प्यार नहीं करती और ना ही कर सकती है। फिर वो लूसी से वादा करता है कि वो लूसी के लिए अपनी जान भी दे सकता है।
डार्ने अब लंदन में आता है और लूसी के फादर डॉक्टर मैनेट से लूसी का हाथ मांगता है। डॉक्टर मैनेट मान जाते हैं। लूसी की शादी का दिन आ जाता है। अब उसी दिन चार्ल्स डार्ने अपने फैमिली हिस्ट्री डॉक्टर मैनेट को बताता है कि वो एवरमॉन्ट फैमिली से है। ये सुनकर डॉक्टर मैनेट को एक शौक सा लगता है। उनका बिहेवियर बदल जाता है। ऐसे लगता है कि जैसे उनका एवरमॉन्ट फैमिली के साथ कोई रिलेशन रह चुका है या वो उन्हें जानते हैं। तो अब दोबारा से डॉक्टर मैनेट जूते बनाने में लग जाते हैं, मतलब मेंटली अपसेट हो जाते हैं। अब डार्ने और लूसी हनीमून पर चले जाते हैं और जब ये वहां से वापस आते हैं तो तब तक डॉक्टर मैनेट अपने पागलपन से रिकवर कर लेते हैं और ठीक हो जाते हैं। अब टाइम गुजरता जाता है, लूसी और डार्ने के बच्चे हो जाते हैं। इनका एक बेटा बहुत बचपन में ही मर जाता है, फिर उसके बाद इनकी एक बेटी होती है और उसका नाम भी ये लूसी ही रखते हैं। अब टाइम है 1789 का। 1789 में अगर आप हिस्ट्री में देखें तो फ्रेंच रेवोल्यूशन में द स्टॉर्मिंग ऑफ बैस्टिल 1789 का ये इवेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो 14 जुलाई 1789 को बहुत बड़ी तादाद में रेवोल्यूशनरीज बास्टिल के प्रिजन के सामने इकट्ठे हो गए थे, जिसमें उन्होंने ये डिमांड की थी कि सारे प्रिजनर्स को छोड़ दिया जाए। लेकिन जब अथॉरिटीज ने उनकी बात ना मानी, सरेंडर ना किया, तो रेवोल्यूशनरीज ने उन पर जवाबी हमले किए और वहां से जितने भी प्रिजनर्स थे उन सबको निकाल लिया।
इस तरह
द स्टॉर्मिंग ऑफ बैस्टिल मोनार्की का प्रॉपर तरीके से एंड था और फ्रेंच रेवोल्यूशन का प्रॉपर तरीके से स्टार्ट था। अब हम आते हैं नॉवल की तरफ। तो 1789 का टाइम है, फ्रेंच रेवोल्यूशन अपने पीक पर है। रेवोल्यूशनरीज ने बास्टिल के किले पर कंट्रोल कर लिया है। उनमें डिफार्ज सबसे आगे थे। लोकल ऑफिसर्स और एरिस्टोक्रेट्स को पकड़ पकड़ कर मारना शुरू कर दिया और अब ये जो रेवोल्यूशनरीज थे इन्होंने एवरमोंट के घर को भी जला दिया। इन्होंने बैस्टिल के किले को अच्छे तरीके से चेक किया। अब डॉक्टर मैनेट के कमरे में चिमनी से एक लेटर मिला। डिफार्ज उस लेटर को संभाल कर रख लेते हैं। फ्रांस अब रिपब्लिक डिक्लेयर हो जाता है, लेकिन पब्लिक अभी भी बहुत ज्यादा वायलेंट है। एरिस्टोक्रेट्स को मार रही है, उन्हें जेलों में बंद कर रही है। अब कुछ टाइम और गुजरता है। 1792 में चार्ल्स डार्ने को अपने एक पुराने मुलाजिम गेबल की तरफ से एक लेटर मिलता है। रेवोल्यूशनरीज ने उसे भी जेल में डाल दिया है क्योंकि पास्ट में उसने इन एरिस्टोक्रेट्स को सर्व किया था, तो इस वजह से अब गेबल जेल में है। गेबल डार्ने से हेल्प मांगता है। डार्ने किसी को बताए बगैर फौरन से पेरिस चला जाता है। अब ये जैसे ही पेरिस जाता है तो इसे भी पकड़कर जेल में डाल दिया जाता है, क्योंकि अब एवरमोंट फैमिली में इसके फादर और अंकल की डेथ हो चुकी है, तो अब इनका जो नेक्स्ट ईयर होगा वो चार्ल्स डार्ने ही होगा, मतलब फैमिली का टाइटल और सब चीजें जो हैं अब वो इसकी तरफ शिफ्ट हो गई हैं क्योंकि यही आखिरी बच्चा है और ये जिंदा भी है।
तो इस वजह से अब इसे पकड़कर जेल में डाल दिया जाता है। अब लूसी, डॉक्टर मैनेट और ये सब लोग मिलकर पेरिस जाते हैं। डॉक्टर मैनेट पेरिस में हीरो माने जाते हैं। अब वो अपने सोर्सेज यूज करके डार्ने के ट्रायल को रुकवाने की कोशिश करते हैं, बहुत ज्यादा एफर्ट्स करते हैं, लेकिन फिर भी एक साल लग जाता है और एक साल के बाद डार्ने रिहा हो जाता है। अब उसी रात दोबारा से डार्ने को पकड़ लिया जाता है और मैडम डी फार्ज की तरफ से उस पर कुछ और चार्जेस लगाए जाते हैं। लूसी की एक मेड होती है जिसका नाम है मिस प्रोज। इसने बचपन से लेकर अब तक लूसी का ख्याल रखा होता है। अब मिस प्रोज और जेरी क्रंचर भी पेरिस आते हैं। मिस प्रोज का एक भाई है जिसका नाम है सोलोमन प्रोज। अब ये वही शख्स है जो इंग्लैंड में जॉन बरसात बना हुआ था। मतलब ये है कि ये इंग्लैंड में इंग्लैंड के स्पाई के तौर पर, उनके जासूस के तौर पर काम कर रहा था। अब ये यहाँ भी भेस बदलकर अपनी शनाख्त, अपनी आइडेंटिटी छुपाकर फ्रांस के लिए स्पाई का काम कर रहा है। अब सिडनी कार्टन भी यहाँ पर आया होता है क्योंकि चार्ल्स डार्ने जेल में है। अब सब लोग परेशान हैं। तो सिडनी कार्टन जब सोलोमन को देखता है तो ये उसे फौरन से पहचान लेता है और ये उसे धमकी देता है कि मैं तुम्हारी आइडेंटिटी रिवील कर दूंगा। मतलब ये है कि मैं फ्रांस में अगर ये बता दूं कि तुम इंग्लैंड के हो और वहां पर जासूस का काम करते रहे हो तो तुम भी मारे जाओगे। अब इस धमकी की वजह से अब ये डार्ने की हेल्प करने के लिए मान जाता है।
अब जब
दूसरा ट्रायल चलता है तो डिफॉर्ज डॉक्टर मैनेट का एक लेटर दिखाती है। ये वही लेटर है जो उन्हें डॉक्टर मैनेट के कमरे में से, बास्टिल के किले में से मिला था। ये लेटर डॉक्टर मैनेट ने अपनी कैद में लिखा था और इसमें बताया था कि दोनों एवरमोंड भाई, मतलब चार्ल्स डार्ने के फादर और अंकल ने गांव की एक लड़की को रेप किया था और फिर उसके बाद उसका मर्डर कर दिया था। उस लड़की की फैमिली को भी मरवा दिया और अब इस बात का सिर्फ एक ही विटनेस था और वो था डॉक्टर मैनेट। अब इस विटनेस डॉक्टर मैनेट को भी जेल में डाल दिया गया। अब आप सोचेंगे कि डिफार्ज का उस लड़की के साथ या डॉक्टर मैनेट के साथ क्या लिंक था, तो एक्चुअली में डिफार्ज उस लड़की की बहन थी। उस लड़की की सारी फैमिली को मरवा दिया था, लेकिन उसकी ये बहन जिसका नाम डिफार्ज है ये बच गई थी और अब इसी वजह से ये अपनी बहन के मर्डर का बदला एवरमोंट फैमिली से लेना चाहती है। अब दोनों एवरमोंट तो मर चुके हैं, मतलब ये है कि चार्ल्स डार्ने के अंकल और उसके फादर जिन्होंने वो क्राइम किया था वो दोनों तो अब मर चुके हैं। अब उनकी फैमिली का हियर चार्ल्स डार्ने है और यही बचा है, तो इस वजह से उनके क्राइम का रिस्पॉन्सिबल अब चार्ल्स डार्ने है। अब डार्ने को डेथ सेंटेंस सुना दिया जाता है। उसी रात सिडनी कार्टन वाइन शॉप में मैडम डी फार्ज की प्लानिंग सुन लेता है, जिसमें वो लूसी और उसकी बेटी को मारने की प्लानिंग कर रही होती है। सिडनी कार्टन उसी टाइम मिस्टर जर्विस लॉरी के पास जाता है और उसे कहता है कि अगले दिन दो बजे कैरिज को रेडी रखना है और सब लोग भी रेडी रहें क्योंकि आप लोगों ने इंग्लैंड जाना है। सिडनी कार्टन अब जॉन बरसात के साथ मिलकर एक प्लान बनाता है।
ये चार्ल्स डार्ने को ड्रग दे देते हैं, उसे बेहोश कर देते हैं और उसके बाद सिडनी कार्टन चार्ल्स डार्ने के साथ ड्रेस चेंज कर लेता है। जॉन बरसात चार्ल्स डार्ने को उठाकर बाहर ले आता है और उसे उस कैरिज तक ले जाता है जिस कैरिज में बाकी सब लोग रेडी बैठे होते हैं और चार्ल्स डार्ने की जगह पर सिडनी कार्टन आ जाता है, क्योंकि हमने नॉवल के स्टार्ट में ही ये पढ़ा था कि इन दोनों के फेस बहुत ज्यादा सिमिलर हैं, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। तो अब चार्ल्स डार्ने को जॉन बरसात कैरिज तक ले जाता है और वो कैरिज वहां से निकल के वो फौरन से इंग्लैंड चले जाते हैं। तो इस तरह अब चार्ल्स डार्ने की जगह पर सिडनी कार्टन को एग्जीक्यूट किया जाएगा, उसको फांसी दी जाएगी। सिडनी कार्टन अपनी बात पूरी कर देता है, अपना वादा पूरा कर देता है जिसमें उसने लूसी से कहा था कि जब कभी भी जरूरत पड़ी तो मैं तुम्हारी खुशी के लिए अपनी जान भी दे दूंगा। तो अब उसने लूसी की खुशी के लिए उसके हस्बैंड को बचा के अपने आप को सेक्रीफाइस कर दिया है। अब दूसरी तरफ मैडम डिफार्ज लूसी के अपार्टमेंट में आती है ताकि वो लूसी और उसकी बेटी को भी मार दे और इस तरह से एवरमोंट फैमिली टोटली खत्म हो जाए। तो अब ये वहां पे आती है और देखती है कि वहां पे लूसी नहीं है, कोई भी नहीं है, वहां पे सिर्फ मिस प्रोज होती है जो लूसी की, अ, मेड होती है। अब वहां पे लूसी को ना देखकर मैडम डिफार्ज को गुस्सा आ जाता है। मैडम डिफार्ज और प्रोज में लड़ाई हो जाती है। अब मैडम डिफार्ज अपनी पिस्टल निकालने लगती है और उसी में ही एक्सीडेंटली वो अपने आप को किल कर लेती है और उसके पिस्टल की आवाज से मिस प्रोज हमेशा के लिए डेफ हो जाती है, बहरी हो जाती है। अब दूसरी तरफ एग्जीक्यूशन का टाइम आ चुका है। चार्ल्स डार्ने गिलेंटीन की तरफ एक सीमस्ट्रेस, वो भी वहां पे प्रिजनर होती है और बिल्कुल बेकसूर होती है, उसने भी कोई जुर्म नहीं किया होता। तो चार्ल्स डार्ने उस सीमस्ट्रेस का हाथ पकड़कर गिलेंटीन की तरफ चला जाता है और ये सोचता है कि उसकी जो सेक्रीफाइस है उसकी वजह से उसकी अपनी और लूसी की भी आने वाली जिंदगी बहुत अच्छी होगी और यहाँ पे नॉवल एंड हो जाता है। तो ये थी कंप्लीट स्टोरी। इसमें अब आप themes को नॉवल की स्टोरी के साथ रिलेट करें तो आपको बहुत आसानी से समझ आ जाएगी। रिजरेक्शन क्या है? रिजरेक्शन क्रिश्चियनिटी का बिलीफ है कि क्राइस्ट दोबारा से आएंगे। तो इसी तरीके से नॉवल में डॉक्टर मैनेट का 18 साल के बाद दोबारा से सामने आना भी एक रिजरेक्शन है। इसके साथ साथ सोशल चेंजेस, वायलेंस, ब्लड शेड, ये themes भी हमने देखी। फिर लव और सेक्रीफाइस की थीम भी हमने देखी। सिडनी कार्टन सेक्रीफाइस की थीम को रिप्रेजेंट करता है। सिडनी कार्टन अपनी लव के लिए अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर देता है। तो इस तरीके से ये मोहब्बत की, प्यार की एक कभी ना ख़त्म होने वाली स्टोरी है। तो ये थी कंप्लीट स्टोरी। आई होप आपको अच्छे से समझ आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना, वीडियो को भी लाइक करना है। Thank you for watching.